आप जानते हो दुनिया में सबसे खतरनाक चीज़ कौन सी है? नहीं, मैं कोरोना वायरस की बात नहीं कर रही। मेरा इशारा घमंड नाम के अद्भुत शब्द की तरफ है, जिसकी आग में जलकर रावण से लेकर कछुए से रेस लगाने वाला खरगोश हर कोई अपनी शक्ल पे बेइज्जती के तमाचे का निशान लिए घूम रहा है। ठीक इसी घमंड के नशे में चूर होकर आजकल कुछ बॉलीवुड के मतवाले भी होश खो बैठे हैं। वो लोग जो पब्लिक के प्यार और इज्जत से नाम कमाते हैं, वो आजकल खुद को भगवान समझकर आसमान में बिना पंखों के उड़ रहे हैं और ऑडियंस को कीड़ा मकोड़ा समझकर पैरों के नीचे धूल मिट्टी में मसलने के सपने देख रहे हैं। तो वक्त आ गया एक बार फिर से घमंड की उठती हुई चिंगारी पर पेट्रोल डालकर नेपोटिज्म और धोखेबाजी की दुकान को आग की लपटों में हवा हवाई करने का। शुरुआत करते हैं एक नए आंदोलन की, जिसके शोर की आवाज सीधे बॉलीवुड माफिया की राजगद्दी पर बैठे हुए दो कौड़ी के गुंडे मवालियों के कान के पर्दे फाड़ने का काम करेगी। हम माफ करने वालों में से बिल्कुल नहीं है, कहकर लेंगे उनकी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deeksha, welcome to trailer review of Sadak 2। इस बार कहानी वही पुराने घिसे पिटे प्यार में दिल टूटने जुड़ने वाले खेल के साथ जुड़ी हुई है, जिसको हजारों बार स्क्रीन पर चेहरे बदलकर नए गानों का तड़का लगाकर बेशर्मी से आपके सामने रख दिया जाता है। बस इस बार बदले का फ्लेवर डालकर कहानी को मनोरंजक बनाने की कोशिश की गई है, लेकिन अगर आप एक परसेंट दिमाग लगाकर भी ट्रेलर को देखेंगे तो पूरे सस्पेंस का पर्दा अपने आप उठ जाएगा। मतलब सस्पेंस को तो फिल्म के लिए बचा लेते। आप तो जानते ही हो कुछ नया करने में दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ता है, जो बॉलीवुड इंडस्ट्री में थोड़ा कम देखने को मिलता है, जिसका जीता जागता सबूत खुद जनरल नॉलेज में पीएचडी की डिग्री हासिल करने वाली Alia Bhatt मोहतरमा करण साहब के शो में कॉफी के साथ उगल चुकी हैं। बची कुची कसर फिल्म के साथ भगवान का नाम जोड़कर पूरी कर दी गई है, ताकि नेपोटिज्म नामक पाप को हमारे देवी देवताओं के साथ जुड़ी हुई आस्था और भक्ति की शक्ल में छुपाकर स्क्रीन पर बड़ी चतुराई से डाल दिया जाए। लेकिन ये पब्लिक है, सब जानती है। ऊपर से फिल्म में पूरे खानदान को इकट्ठा देखकर कलंक जैसी ऑस्कर डिजर्विंग फिल्म की यादें ताज़ा हो गई हैं। ये जो खिचड़ी फिल्म में तैयार की गई है, उसको चखने के बाद आपके पेट के साथ साथ दिमाग के हालात भी काफी बिगड़ने वाले हैं। बाकी Alia Bhatt की लाजवाब एक्टिंग के बारे में तारीफ करने के लिए मुझे अलग से एक नई डिक्शनरी छापनी पड़ेगी, क्योंकि ये पुराने मामूली शब्द उनके टैलेंट के साथ इंसाफ नहीं कर पाएंगे। फिर भी तीन शब्दों में बोला जाए तो उनकी एक्टिंग आंखों के कैंसर के बराबर है। मुझे काफी गलतफहमी थी कि सिर्फ करण जौहर अपनी पुरानी फिल्मों के दम पर लोगों को बेवकूफ बनाकर अपना बैंक बैलेंस बढ़ा रहे हैं, लेकिन Mahesh Bhatt ने तीस साल पीछे जाकर अपनी फिल्म को नए रूप में ढालकर करण साहब को टक्कर देने वाले नए धंधे की शुरुआत कर दी है। सच बोलूं तो sadak 2 मुझे काफी हड़बड़ी और जल्दबाजी में बनाई गई फिल्म लगती है। इसके पोस्टर से लेकर ट्रेलर को काटने का तरीका सब कुछ काम चोरी की तरफ इशारा करता है, जिसका जीरो परसेंट मेहनत से कोई लेना देना नहीं है। पूरे तीन मिनट के ट्रेलर में जो सिर्फ एक चीज अच्छी लगती है वो है Sanjay Dutt का कैरेक्टर, जो Alia Bhatt की ओवर एक्टिंग की दुकान का बोझ संभालते हुए sadak 2 में थोड़े इमोशंस डालने की कोशिश कर रहे हैं। इस गहरे काले दलदल में सबसे बुरे फंस गए हैं मकरंद देशपांडे और जीशु सेन गुप्ता जैसे बेहतरीन एक्टर्स, जिनके चमकदार टैलेंट के ऊपर Mahesh Bhatt की नकली और बर्बादी वाली दुनिया का ग्रहण लगने वाला है। और हाँ, उन महापुरुषों को भी जवाब दे दूं जो फिल्म को सिर्फ फिल्म की तरह नापने तोलने के बहानों के पीछे हरे गुलाबी नोटों के बदले में टैलेंट की सौदेबाजी करके नाम के पीछे भट्ट कपूर खान लगाने वालों की दिन रात गुलामी करते हैं। जी हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है कि फिल्म को सिर्फ फिल्म की तरह देखना चाहिए, लेकिन जब फिल्म का मकसद ऑडियंस का दिल जीतना ना होकर प्यार से चूना लगाकर अपनी तिजोरी मालामाल करना बन जाए तो फिल्म की जांच पड़ताल करके उसका पर्दाफाश करना मेरी जिम्मेदारी बन जाता है। तो बस तैयारी करिए, असली लड़ाई की शुरुआत 28 अगस्त 2020 को होने वाली है, जब फिल्म के दर्शन आपको हॉटस्टार पर लाइव हो जाएंगे। अब ये फिल्म सड़क से आसमान पे जाती है या फिर फिल्म से जुड़े लोगों को सड़क पर लेकर आती है, देखना काफी मजेदार होगा। जरा हेलमेट वगैरह लगाकर बैठिएगा, इस बार मुलाकात के साथ साथ मुक्कालात भी खूब होने वाली है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.